हमारे पिछले सेशंस में हमने नंबर्स के एक्सपोनेंशियल फॉर्म, एक्सपोनेंट्स के डिफरेंट लॉज और पावर्स के बारे में जाना। इस सेशन में हम इन नंबर्स के नोटेशंस के बारे में जानेंगे। हमें पता है थाउजेंड को टेन क्यूब्ड भी लिख सकते हैं। इसे वन टाइम्स टेन क्यूब्ड भी लिख सकते हैं क्योंकि वन से मल्टीप्लाई करने से इस नंबर का वैल्यू चेंज नहीं होता है। और लार्ज नंबर्स जैसे सिक्सटीन क्रोर्स को sixteen times ten power seven लिखा जा सकता है और number seven thousand one hundred and seventy को seven hundred and seventeen times ten power one भी लिखा जा सकता है। Number fifteen hundred and fifty five को fifteen hundred and fifty five times ten power zero भी लिखा जा सकता है। अगर आप ऑब्जर्व करें तो आप देख सकते हैं कि हम नंबर्स को टेन के एक्सपोनेंट्स के मल्टीपल्स में लिख रहे हैं। हम इन नंबर्स को फर्दर ऐसे भी लिख सकते हैं जो इन सारे नंबर्स को एक स्टैंडर्ड फॉर्म में लाए। इस रिप्रेजेंटेशन को साइंटिफिक फॉर्म ऑफ नंबर्स भी कहा जाता है। एक नंबर के स्टैंडर्ड फॉर्म या साइंटिफिक फॉर्म से हम एक नंबर को टेन के एक्सपोनेंट्स और एक डेसिमल नंबर जो ग्रेटर देन और इक्वल टू वन और लेस देन टेन हो, इनके प्रोडक्ट में रिप्रेजेंट करते हैं। तो फाइव हंड्रेड फिफ्टी फाइव का scientific notation है five point five five times ten squared होता है, ना कि zero point five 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 times ten cubed. अच्छा, तो four thousand five hundred twenty two का scientific notation क्या होगा? इसका scientific notation होगा four point five two two times ten cubed. Ten के एक्सपोनेंट को नंबर के नोटेशन में कैसे ढूंढ सकते हैं, चलिए देखते हैं। यहाँ इस नंबर को देखें। पहले हम इस नंबर को इस तरह एक्सपैंडेड फॉर्म में लिखें। इसे टेन के एक्सपोनेंट्स में इस तरह से लिख सकते हैं। अब टेन के हाईएस्ट पावर को नोट करें, फिर स्टैंडर्ड फॉर्म पाने के लिए इस नंबर को टेन की हाईएस्ट पावर से मल्टीप्लाई और डिवाइड करें। यहाँ हमें one point six times ten raise to the power of eight मिलेगा। अब यहाँ दिखाए नंबर को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने की कोशिश करते हैं। क्या आप इसे पहले एक्सपैंडेड फॉर्म और फिर स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखने का सोच रहे हैं? होल्ड ऑन, हम अब इसे सिंपलर वे में करने का तरीका डिस्कस करेंगे। पहले हम टू के बाद नंबर ऑफ जीरोस काउंट करेंगे और उसे बेस टेन के लिए एक्सपोनेंट की तरह लिखेंगे। यहाँ थ्री सेवेंटी टू के बाद इलेवन जीरोस हैं और इसीलिए हम इसे three seventy two times ten power eleven लिख सकते हैं। लेकिन हमें टेन से कम एक नंबर चाहिए टेन के एक्सपोनेंट से मल्टीप्लाई करने के लिए। इसके लिए हमें थ्री के बाद एक decimal point चाहिए होगा।
इसे पाने के लिए हम नंबर को हंड्रेड या टेन स्क्वायर्ड से मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे। हमें मिलता है three point seven two times ten power eleven times ten squared, जो कि three point seven two times ten power thirteen के इक्वल है। तो इस लार्ज नंबर का standard form three point seven two times ten raise to the power of thirteen है। चलिए अब जल्दी से रिकैप करते हैं जो हमने इस सेशन में सीखा। हमने नंबर्स को स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखना सीखा। आज के लिए इतना ही। मैं आपको अपने अगले सेशन में मिलूंगी। तब तक के लिए कीप लर्निंग।